हेलो गाइस आप सबका बिग बिग विलकम है मेरी चैनल पे ये वीडियो स्पोइलर होने वाली है तो जिनको स्पोइलर नहीं चाहिए वो लोग स्कीप कर दें तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं नोबेल पे हमें देखने को मिली थी कि कीन और पोर्स दोनों ही इन्युवर्सिटी स्टूनें हैं पर सीरिस में हमें बस एक बार पोर्स को इन्युवर्सिटी जाता हुआ दिखाया गया है और उसके बाद से में फोकस बस माफिया कैसे होते है क्या करते है उसे में फोकस कर दि पर सिर्यस में हमें कुछ ऐसा देखने को नहीं मिला एपिसोड नाइन देखकर दिल तूट गया किन ने पोर्ट को लॉक अप पे डाल दिया तावन के कहने पे कि वो एक स्पाय और गद्दर है बट पोर्ट किन को समझाने की कोशिश करता है कि वो कम्प्लिली इनोसेंट है तावन भी पोर्ट से हेट करता है और वो भी चाहता है कि कीन और पोर्ट अलग हो जाए और वो वैसे भी कीन को पाना चाहता है लग रहा है कि उन दोनों में कुछ तो खिचरी पकड़ाई होगी ओके तो अब आते है कीन ने पोर्ट को लोक अप पे क्यों डाला तो यह हो शकता है कि एक कीन की कोई प्लैन हो कि वो लोक अप पे पोर्ट को रखके उसकी पोटेक्ट कर सके में भी कीन चाहता है कि तावन उस पर विजवास करे कीन उसके साइड है ताकि कीन पता लगा सके क कौन है गद्दर तो सायद इसलिए पोर्ष को लॉक अप पे डाल दिया पोटेक्ट करने के लिए अगर रियली किन के पाश कोई प्लान है और वो प्लान कर रहा है तो उसे पोर्ष के साथ इस पार चर्चा करनी चाहिए थी मेरा बीचारा पोर्ष खामा का कितना हर्ट हो गया लिट्रेली किन ने बोल दिया मैं किसी के उपर ट्रस नहीं करता वो लोग एक दूसरे के साथ कितना अच्छा वक्त बिदाया है तो सुनके हर्ट बेक तो होगा ही ना एक्चुली नोबेल पे पोर्ष ने बताया है कि वो सबसे ज़्यादा किन से प्यार करता है मुझे लग बता है एक दूसरे को पूर्ष के साथ हैं चलो आप बात करते हैं पीट की जो नेक्स्ट एपीशोट पे वेगस के घर जासूशी करने जाने वाला है पीट पोर्ष को इनोशें साभित करना चाता है क्योंकि वो पोर्ष को अपना वेश्ट फेन मानता है और उसका पूरा ए वेगस तावान से भी बहुत ज्यादा नाराज है क्योंकि उसी समय तावान ने बोल दिया कि उसने में फैमली से डॉकुमेंट्स चुराया है और वेगस को दिया है और ये सुनकार पोर्स बोलता है वेगस को कि तुम एक जूटे हो मैं तुम पर कभी भरसा नहीं करूँगा होप करती हूँ कि एपिसोड 10 में हमें वेगस पीट स्टोरी देखने को मिले और वो पूल वाला सीन है कब से इंदिजार है सायद वो भी देखने को मिले